शेलर से निकली राखी को कलोनी के बाहर फैंक हो रही परिशानी कलोनी के लोगों ने समस्या को लेकर पसाशन से लगाई कोहार अंधर के समय बुजूर्गों वे बच्चों को परिशानी करती है राखी समस्या का स्षिग्र करवाया जाएगा हल जेहां शेहर के वाड़ दो इस्तित राजनगर के इलाकों में राइस मील के मालिकों द्वारा शेलरो की राखी को कलोनी के पास फैकने से लोगों को परिशानियों का साबना करना पड़ रहा है शेनिवार को कलोनी के लोगों का गुसा भड़क गया तथा सभी एकत्रित होकर प्रसाशन के खिलाफ नारे बाजी करते हुए समस्या के हल करने की मांगी कलोनी वासियों के अनुसार राइसमीलो के द्वारा रोजाना रात्री के समें ट्रॉलियों से राखी को गिराय जाता है जो उड़कर उनके घरों में जाती है जिससे वे बिमार हो रहे हैं इस पर S.T.M. नवीन कुमार ने समस्या के स्थाई हल करने की बात कही है वहीं इस दोरान कलोनी के लोगों ने कहा कि इस कलोनी में 250 चदिक परिवार अपना गुजर बसर कर रही है वे रोजाना काम करके खाने वाली लोग हैं उन्होंने बताया कि जब भी आंधी आती है तब ही राखी उनके घरों में चली जाती है राजनगर के लोगों ने कहा कि समस्य को दूर करने के लिए अनेक बार प्रसाशन के समक्ष गोहार लगा चुकी है लेकिन कोई उनकी समस्य का हल करने के तैयारी नहीं है उन्होंने कहा कि प्रसाशन को उनके समझ से कैस्थाई हल करना चाहिए ताकि वे भी अपना जीवन यापन कर सकी जाए तो सब के लिए परशानी है यह इस वतिन सुमकान है और सभी की सब प्रसान अई यह उड़ू कजाब है गर मजावाई जावाई शिटकार से मां करते ही मारा रॉरा राखिनी डलनी चाहिए इसका मसला लाल करो जिमारा प्रसान बहुत तो कितने टेम दे समस्थे हो रही है यह बहुत तो है यह जो जी राकि बरोडा है अम तो डक्टर का पीछे लँदे चिगे मारी आख खाम बढ़ जासा ना आम तो आंदे बना देशिया राखिनी तो आरे बरतन बंडे मारे जाए कि देख सको बुरा लो रहा हमारे तो गरादा तो कितने टेम दे समस्थे हैं एक साल हो गया इसना अरट दे को नी को गेर रहना है रात नत्स ओरियों गेर जाहां इब आम सुत ते रहा है तो कोई सुनवाई नहीं हो रही आप सुनाई कर लिए बिरो रिपोर्ट एवन हर्याद आप मारी आप दूआर लाए गया है और मैं इस तो चेक पर आलेगा और उचित कर लेगा और उचित कर लेगा बिरो रिपोर्ट एवन हर्याना